हेलो एवरीवन, animation aggregate के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम टी पॉट मॉडल करने वाले हैं। एग्जैक्टली टी पॉट नहीं है, चाय का केटली है। एंड टी पॉट को पीछे से कान होता है, यहाँ पे सिर्फ हैंडल है और नोज है। तो यहाँ पे ये बेसिक सा tea kettle है, लेकिन अगर हम देखते हैं तो ये जो प्रॉप है ना, ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है एनिमेशन इंडस्ट्री में। अगर आप कोई भी किचन का सीन अगर देखते हो तो उसमें है ना चाइनीज़ एनिमेशन वगैरह जब देखते हो तो वहाँ पे आपको आइदर इंडियन टी पॉट दिखाई देगा कुछ ऐसा, या फिर Chinese tea pot, Chinese kettle दिखाई देगी। तो बेसिक दोनों को मॉडल करने का एक ही है। तो आज हम देखेंगे कि किस तरह से इजीली हम इसको मॉडल कर सकते हैं और क्या मिस्टेक्स हमने नहीं करने, ये भी हम डिस्कस करेंगे साथ में। ओके, सो यहाँ पे मैं न्यू सीन ले रहा हूँ and sorry file new scene don't save and side view में आके है ना मैं एक रेफरेंस इमेज डाउन इंपोर्ट कर लेता हूँ। अब आप कोई भी रेफरेंस इमेज सर्च कर सकते हो गूगल से। आ, अगर टी पॉट या फिर टी केटली अगर हम सर्च करते हैं तो इजीली हमें आ, बहुत सारी इमेजेस मिल जाते हैं। उसमें से जो भी आपको पसंद आएगी वो आप यूज़ कर सकते हो। ओके, तो मैं ये वाला इमेज यूज़ करने वाला हूँ। इसको ओपन कर लेते हैं एंड इसे ओपन करने के बाद है ना इसका जो अल्फा गेन है उसे हम कम कर लेंगे पहले। तो इसको पॉइंट फाइव कर देते हैं। ये थोड़ा सा ब्राइट है, इसमें अल्फा ऐड कर देंगे तो ये थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा और हमें इतना ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट नहीं करेगा। इसको ग्रिड पे रखते हैं, ग्रिड पे रख के इसको सेंटर करने की कोशिश करते हैं। अब सबसे पहले तो ये फोटोग्राफ है। फोटोग्राफ होने की वजह से इसमें हल्का सा पर्सपेक्टिव है। अगर आप ये होप कर रहे हो कि एग्जैक्ट साइड व्यू है तो नहीं है, एग्जैक्ट नहीं है। एंड सेकेंड थिंग, जब हम इसको मॉडल करेंगे तो थोड़ा सा यहाँ वहाँ से कुछ ना कुछ हमें एडजस्ट करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि एग्जैक्ट मॉडल होगा, ये फोटोग्राफ है उस वजह से ये इशू क्रिएट होगा। ओके, अब इसको मैं पीछे कर लेता हूँ ग्रिड पे एंड यहाँ पे एक लेयर क्रिएट कर लेते हैं। उस लेयर को मैं मैंने इसको ऐड कर लिया और इस पर डबल क्लिक करेंगे, इसको रीनेम कर लेंगे हम image plane zero one and इसे सेव कर लेंगे। ओके, अब इस इमेज को प्लेन को मैं रेफरेंस कर लेता हूँ ताकि ये हमें डिस्टर्ब ना करे। अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं ना तो ये बेसिक सा एक सिलेंड्रिकल शेप है। ओके, तो सिलेंड्रिकल शेप मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। सिलेंडर क्रिएट करने के बाद मुझे पता है कि मुझे इसको स्केल करना होगा ताकि ये मुझे एक बेसिक फॉर्म दे दे। अब यहाँ पे आके ना इसको एक्सरे ऑन कर लेंगे। बाय हम एक्सरे यहाँ से यूज़ कर सकते हैं या फिर शेडिंग में आके यहाँ पे एक्सरे का ऑप्शन होता है वहाँ से भी क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मोस्टली हम पैनल टूल बार से ही यूज़ करते हैं। शॉर्टकट है और ईजीली हो जाता है, टाइम सेविंग है। ओके, तो यहाँ पे मैंने इसे ऊपर कर लिया है एंड अब मुझे एग्जैक्टली ग्रिड पे अगर स्नैप करना होगा ना तो मैं इस एक्सेस को सिलेक्ट करूँगा, एक्सप्रेस करूँगा कीबोर्ड पे, स्नैप कर दूंगा यहाँ पे, तो एग्जैक्ट ग्रिड पे स्नैप हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे आके मैं इसको यहाँ पे रख रहा हूँ और मुझे ऐसे लग रहा है इसे देख के कि ये जो ऊपर का सेक्शन है ना, ये थोड़ा सा है ना बाहर की तरफ गया है, तो ब्रॉड है, तो मैं इसको स्केल कर लेता हूँ। ओके, अगर नहीं भी होगा तो भी हम कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास हल्का सा क्रिएटिव फ्रीडम है। जब आप प्रोडक्शन में रहोगे तो आपके पास नहीं रहेगा। तो यहाँ पे तो मेरे पास है, लेकिन उससे पहले ना इसके वर्टाइसेस चेंज करने से पहले आ, इसको मैं क्विकली इसके डिविजन्स को डबल कर देता हूँ। इसका रीज़न है, रीज़न ये है कि जब हम इसका नोज़ एक्सट्रूड करेंगे ना तो ये थोड़ा सा आर्टिफैक्ट्स क्रिएट कर सकता है यहाँ पे, तो इसलिए पहले इसके हम डिविजन्स क्रिएट कर लेंगे, इसके कैप्स को ज़ीरो कर देंगे और फिर इसके वर्टाइसेस को हम क्विकली यहाँ पे प्लेस कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पे मैंने इसे स्नैप कर दिया है और यहाँ पे इसे रखते हैं, इसे हल्का सा हमने बाहर की तरफ स्केल किया था और फेस में आके ये जो टॉप का फेस है, इस टॉप फेस को मुझे एक्सट्रूड करना है इसे। इसके हमने कैप्स वैसे ही बंद कर दिए, डिलीट कर दिए थे, ज़ीरो कर दिए थे वहाँ से। एंड शिफ्ट राइट क्लिक करके मार्किंग मेन्यू यूज़ कर रहा हूँ मैं। ओके, अब देखो फिर से मैंने शॉर्टकट यूज़ किया, पहले हमने यहाँ से पैनल टूल बार यूज़ किया था, उसके बाद अभी मैंने मार्किंग मेन्यू यूज़ किया। उसका रीज़न है जब भी हम प्रोडक्शन में काम करते हैं ना तो ऐसा कहा जाता है टाइम is money. Okay, और हमें ऐसा लगता है कि अगर मैं यहाँ एडिट में, ऑब्वियसली अगर हम बिगिनर है तो हमें पता होना चाहिए कि कौन सा ऑप्शन, कौन सा मेन्यू कहाँ पे प्लेस्ड है, लेकिन जैसे जैसे हम प्रैक्टिस करते जाते हैं और जैसे जैसे हम फैमिलियर होते जाते हैं टूल्स के साथ, तो मुझे ऐसा लगता है कि हमने मार्किंग मेन्यूज़ या फिर कीबोर्ड शॉर्टकट्स यूज़ करना स्टार्ट कर देना चाहिए। हाँ, जब हम प्रोडक्शन में होते हैं ना तो हमें ये जो आदत है ना छोटी छोटी, जैसे हम शॉर्टकट्स यूज़ करते हैं उससे ना थोड़ा सा टाइम सेव होता है। अब यूजुअली बिगिनर्स यही सोचते हैं कि हमने एक दो सेकंड से कौन सा फ़र्क पड़ने वाला है <clears throat> लेकिन ऐसा नहीं है। वो एक दो सेकंड एक दिन में कम से कम पाँच मिनट का टाइम आपको बचा देगा, दस मिनट का टाइम बचा देगा। ठीक है, पाँच दस दस मिनट का भी अगर मैं टाइम पकड़ के चल रहा हूँ, सपोज कर रहा हूँ, तो फाइव डेज अ वीक अगर हम स्टैंडर्ड बात करते हैं तो दस मिनट के हिसाब से पाँच दिन का आपका कम से कम फिफ्टी मिनट्स का टाइम बच रहा है। एक हफ्ते में अगर आप सपोज एक घंटा भी बचा रहे हो और आप लगभग छः महीने तक एक ही प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो, तो ये सोच के चलो कि छः महीने में आप कितना टाइम बचाओ। तो ये जो छोटा छोटा समय है ना, ये डेडलाइन पे प्रोजेक्ट हैंड ओवर करने में आपकी बहुत मदद करता है। तो हमेशा टूल कहाँ पे प्लेस्ड है ये पता कर लो, लेकिन उसका मार्किंग मेन्यू, कीबोर्ड या फिर कीबोर्ड शॉर्टकट कहाँ पे, ये भी ध्यान रखो। ओके, और अगर आप बहुत ज़्यादा फैमिलियर हो चुके हो माया के साथ, then आप शॉर्टकट्स को कस्टमाइज़ भी कर सकते हो, लेकिन मैं वो करना सजेस्ट नहीं करता हूँ, क्योंकि जब हम प्रोडक्शन में होते हैं तो हमारे मशीन पे कोई और भी सेकंड शिफ्ट में काम करने बैठेगा, राइट। और जब वो सेकंड शिफ्ट वाला आएगा तो वो रीसेट कर देगा, तो फिर आपको वापस इशू क्रिएट हो सकता है। डिफ़ॉल्ट सेट्स के साथ चलना चलो, बट ये पता रखो कि marking menus and keyboard shortcuts कहाँ पे हैं। ओके, सो यहाँ पे एडिट मेश में एक्सट्रूड होता है और कीबोर्ड शॉर्टकट्स शॉर्टकट उसका कंट्रोल ई है, और शिफ्ट राइट क्लिक करके जब हम देखते हैं तो हम यहाँ पे उसको एक्सट्रूड कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे है ना, इसके ऊपर ढक्कन है। अब यहाँ आइदर हम इसी फेस को एक्सट्रूड करके वहाँ पे वो ढक्कन वाला फिल क्रिएट कर सकते हैं, या फिर हम सेपरेट लगा सकते हैं। मैं सेपरेट के फेवर में हूँ, क्योंकि अगर यहाँ हमें ढक्कन ओपन करके उबलती हुई चाय दिखाने की ज़रूरत पड़ जाए तो ऑब्वियसली हमें वहाँ पे अंदर डेप्थ लगेगी, और अगर मैं यहीं से एक्सट्रूड कर लूँ तो वो पॉसिबल नहीं होगा, तो हम यहाँ पे सेपरेट ढक्कन लगाएंगे। ओके, सो इस फेस को मैं डिलीट कर देता हूँ। इस फेस को डिलीट करने के बाद यहाँ पे अगर नीचे देखते हैं तो एक बड़ा सा एनगॉन है। इस एनगॉन को मैं एक्सट्रूड करके पहले तो थोड़ा सा ठीक ठाक कर लेंगे इसको, ठीक है। दो बार स्केल किया है मैंने, और ये जो फेस है इस फेस को पकड़ के क्विकली पोक कर दो ताकि एक सेंटर पॉइंट पर सारी के सारी इमेजेस डिविजन्स या फिर एजेस आके मिल जाए। अब अगर आपको यहाँ पे कॉर्ड्स क्रिएट करने हैं, अगर आपका प्रोडक्शन ट्रायंगल्स हैंडल नहीं करता है, यहाँ पे ट्रायंगल क्रिएट हो गया, तो ऐसा सिचुएशन में आपको यहाँ पे ना कॉर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। अब इसको अगर कॉर्ड्स में कन्वर्ट करना है तो अगर मैं एवरी अदर सेगमेंट यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ, ओके, एवरी अदर सेगमेंट देखो, ओके, यहाँ पे हमने एवरी अदर सेगमेंट सिलेक्ट कर लिए, एंड यहाँ पे मेरे ख्याल से हमने ये तो सिलेक्ट कर लिए, लेकिन यहाँ पे इसको नहीं किया है। ओके, और अब अगर इन्हें मैं डिलीट कर दूँ तो यहाँ पे ये जो डिविजन्स है ये कॉर्ड्स में कन्वर्ट हो गए। ओके, मैं यहाँ से ग्रिड को ऑफ कर रहा हूँ, डिस्ट्रैक्ट कर रही है मुझे। सो ओके, ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे, थ्री प्रेस करते हैं तो यहाँ पे अब कॉर्ड्स है। अब मुझे यहाँ पे थिकनेस चाहिए, राइट। इनको एक्चुअली हमें होल्ड करना होगा, लेकिन होल्ड करने से पहले मैं इसको थिकनेस दे देता हूँ। क्या होता है कई बार हम यहाँ पे अगर इसको बेवल कर देंगे और बेवल करने के बाद इसको एक्सट्रूड करके थिकनेस देने की कोशिश करेंगे ना, तो कभी कभी है ना ये जो एजेस है ये हल्का सा पिंचिंग क्रिएट कर लेती है, तो उसके वजह से कुछ अलग ही आर्टिफैक्ट क्रिएट होते हैं। सो, पहले हम एक्सट्रूड कर लेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे डिविजन्स ऐड करेंगे। ओके, तो इसमें थिकनेस ऐड करते हैं, थिकनेस ऐड कर लिए। अब ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे, यहाँ पे क्विक एजेस सिलेक्ट करेंगे, और इनसाइड से भी एक, दो एंड तीन। अब यहाँ पे इन दोनों एजेस को हम सिलेक्ट कर सकते हैं, इन सेगमेंट्स को, लेकिन यहाँ पे है ना हमें थोड़ा सा टाइट एक्सट्रूड लगेगा, बेवल लगेगा। तो ऐसा सिचुएशन में हम उसे सेपरेटली बेवल करेंगे। ओके सो ओके इसमें एक सेगमेंट ऐड कर दिए और अब ऑब्जेक्ट मोड में आके अगर मैं थ्री प्रेस करता हूँ तो हमारे पास यहाँ पे एक बेसिक सा शेप है। अब इन्हें क्विकली सिलेक्ट करके बेवल करेंगे। ये ऑलरेडी थोड़ा सा टाइट है, लेकिन यहाँ पे मुझे और थोड़ा सा चाहिए, तो मैं यहाँ भी एक सेगमेंट और ऐड कर रहा हूँ। एंड अब अगर हम देखते हैं तो ये हमने इसका जो बेसिक शेप है इसे मॉडल कर लिया है। अब यहाँ पे देखो कई सारे इश्यूज क्रिएट होने के चांसेस है, जैसे यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग पॉलीगॉन है, यहाँ पे ये भी बहुत ज़्यादा लॉन्ग पॉलीगॉन है। माइट बी पॉसिबल कि हम एक डिफ़ॉल्ट टेक्सचर यूज़ कर लेंगे इसके लिए मेटालिक, लेकिन जब हम बम्प मैप्स के साथ काम करते हैं या फिर स्पेकुलर मैप्स के साथ काम करेंगे तो वो है ना यहाँ पे एजेस पे जब मैं इसको स्मूथ करूँगा तो वो स्ट्रेच हो जाएगा। देखो यहाँ पर टेक्सचर स्ट्रेच होने का बहुत ज़्यादा चांस है, क्योंकि ये जो वर्टेक्स है, ये वर्टेक्स का जो पोजीशन है वो यहाँ पे है, और जब मैं इसको स्मूथ कर रहा हूँ तो वो यहाँ पे जंप कर रहा है, एवरेज कर रहा है इन दोनों के बीच में, तो वो यहाँ आके जंप हो रहा है। तो हमें ना यहाँ पे इसको पहले तो डिवीजन देने होंगे। अब मैं क्या कर रहा हूँ देखो, मैंने इस एज को सिलेक्ट किया, कंट्रोल राइट क्लिक करके एज रिंग यूटिलिटीज़ में और to edge ring and split कर दिया। ओके, तो यहाँ पे एग्जैक्टली सेंटर से मुझे एक एज मिल गया। मुझे यहाँ पे मल्टीपल एजेस चाहिए तो मैं यहाँ पे इनपुट्स में आके इसको रिलेटिव के जगह मल्टी कर देता हूँ। ओके, अब आपको कितने डिवीजन चाहिए आप दे सकते हो। सेम चीज़ मुझे यहाँ पे भी करनी है, control right click, edge ring utilities, to edge ring and split, and यहाँ पे मुझे इसको मल्टी कर देना है। ओके, सो यहाँ पे भी सेम चीज़ मुझे करनी है, मैं जी प्रेस कर रहा हूँ to repeat last command and यहाँ पे इसको मल्टी कर लेंगे। सेम इनसाइड भी मुझे यहाँ पे, अब इनसाइड ज़्यादा दिखाई नहीं देगा, इसका मतलब ये नहीं है कि हम इसको करेक्ट नहीं करेंगे। ओके, सो यहाँ पे भी आके मैं इसको मल्टी कर देता हूँ और इनसाइड ये फेस पे भी मैं इसको डिविजन्स ऐड कर देता हूँ। ओके, सो क्विकली मैंने सिक्स डिविजन्स इसमें ऐड कर दिए। सो अब ऑब्जेक्ट मोड में अगर हम आते हैं ना तो यहाँ पे ये इतना ज़्यादा स्ट्रेच नहीं हो रहा है। ओके, सो ये भी हमें सोचना होगा कि टेक्सचरिंग करते वक्त क्या इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं और उसे हम मॉडलिंग में किस तरह से हैंडल करेंगे। ओके, अब मैं यहाँ पे कोई डिवीजन नहीं दे रहा हूँ क्योंकि मुझे यहाँ से पहले तो इसका नोज़ निकालना है, उसके बाद फिर हम देखेंगे यहाँ पे कितने डिविजन्स देने हैं। ओके, सो सबसे पहले तो एक्सरे बंद कर देंगे एंड यहाँ पे इंसर्ट एज लूप टूल ले लेंगे। इंसर्ट एज लूप टूल लेके अब इंसर्ट एज लूप टूल अगर हम देखते हैं ना तो यहाँ मेश टूल्स में होता है।
ओके, ये रहा इंसर्ट एज लूप। बट मैंने जब मैं ऑब्जेक्ट मोड में था तब मैंने मैंने इसको सिलेक्ट करके रखा था, मैंने शिफ्ट राइट क्लिक किया एंड यहाँ से इंसर्ट एज लूप टूल ले लिया। ओके, तो क्विक शॉर्टकट एंड यहाँ पे मैं एक और यहाँ पे एक डिवीजन डाल देता हूँ और मुझे इन दोनों के एग्जैक्टली बीच में से भी एक डिवीजन चाहिए। तो यहाँ पे हमने इसको प्रॉपर डिवीजन्स ऐड कर दी है। अब अगर मैं यहाँ पे फ्रंट व्यू में आ जाऊँ तो फ्रंट व्यू में आने के बाद यहाँ पे देखो ये जो चार है, ओके, मुझे ऐसा लग रहा है इनसाइड का गलती से सिलेक्ट तो नहीं हो गया, नहीं, ठीक है। अब इन चारों को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अब मैं साइड व्यू में आ रहा हूँ, साइड व्यू में आके मैं कीबोर्ड पे प्रेस कर रहा हूँ फोर, ठीक है, ताकि मुझे ये दिखते रहे। और <clears throat> यहाँ पे सबसे पहले हम इसको एडिट मेश में आके कर लेंगे सर्कुलराइज सर्कुलराइज ओके, एंड ये सर्कल में कन्वर्ट हो जाएगा। सर्कुलराइज होने के बाद मुझे इसको ट्विस्ट करना है पहले तो, क्योंकि देखो यहाँ पे ये ट्विस्टेड है, तो यहाँ इसका ट्विस्ट का ऑप्शन है, तो इसको हम करेक्ट कर लेंगे। ओके, ये स्ट्रेट हो गया। और अब यहाँ पे साइड व्यू में आके मुझे ये देखना है कि इसका साइज़ कितना रहेगा। देखो तो यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ तो अप्रॉक्स यहाँ तक मुझे वो रखना है। ओके, अब अगर मैं देखता हूँ तो ये थोड़ा सा है ना पिंचिंग मुझे दिखाई दे रहा है। अब पिंचिंग आ रहा है तो मैं यहाँ पे वापस एक बार टी प्रेस कर रहा हूँ फॉर टूल्स, ट्रांसफॉर्म टूल्स, तो ये इसके जो इसका जो मेन्यू है वो यहाँ आ जाएगा। और इसको है ना यहाँ से एडजस्टमेंट में सरफेस पर वर्टेक्स में कन्वर्ट कर देता हूँ। ओके, अब इन फेसेस को मुझे क्विकली एक्सट्रूड करना है आउट, तो मैं फेसेस में आ रहा हूँ, एक्सट्रूड कर रहा हूँ और इनको एक्सट्रूड कर लेंगे आउट। ओके, मैं फाइव प्रेस कर रहा हूँ कीबोर्ड पे एंड इसको मैं स्केल कर लेता हूँ क्विकली ताकि ये सीधे हो जाए। एंड इधर आएंगे, एक्सरे मोड में आ जाते हैं। ओके, और इसको रोटेट कर लेते हैं। ओके, सो अब इसको वापस ओके एक्सट्रूड अप, इसको फिर से <clears throat> scale करना होगा हमें इनसाइड एंड थोड़ा सा मैं इधर रख रहा हूँ इसे एंड एक्सट्रूड अगेन।
Okay, extrude again, scale. Okay, so अब यहाँ पे अगर हम आते हैं ना, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये जो फेसेस है, इन फेसेस को हमें एक्सट्रूड करना है इनसाइड, ताकि यहाँ पे हमें वो होल मिल सके। ओके, ऑब्जेक्ट मोड। तो अगर यहाँ से पोरिंग वाला एनिमेशन भी हम करते हैं, इफेक्ट्स अगर डालते हैं, तो इजीली हमें यहाँ पे होल दिखाई देगा। ओके, सो यहाँ साइड व्यू में मैं आ रहा हूँ। साइड व्यू में आके मुझे पता है कि मुझे इन्हें यहाँ पे प्लेस करना है। ओके, अब ये जो ऊपर वाले हैं इन वर्टाइसेस को भी मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, दोनों को और इन दोनों को। यहाँ साइड व्यू में आ जाएंगे और ये कहाँ पे इनका पोजीशन हम देखेंगे तो ये यहीं पर है। ओके, सेम चीज़ मुझे यहाँ पे भी करनी है, तो इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे एंड इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे, साइड व्यू में आ जाएंगे और इसको इनसाइड पुश कर देंगे थोड़ा सा फिर से। ओके, तो वो जो शेप है वो शेप यहाँ पे हमारा क्रिएट हो जाएगा। ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे और मुझे इसको क्विक बेवल कर देना है। Okay, control B to bevel and यहाँ पे मैं एक सेगमेंट ऐड कर देता हूँ। ओके, अब इनसाइड जो फेस है उसे भी देखना होगा, तो यहाँ पे आके इन दोनों इसको सिलेक्ट करेंगे, इसको डबल क्लिक करेंगे, इसको भी डबल क्लिक करेंगे और एक और बचा है इस तरफ। ओके, इसको भी बेवल कर देंगे क्विकली। इसका जो फ्रैक्शन है उसे मैं कम कर देता हूँ।
ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे एंड यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो हमने ये शेप क्रिएट कर लिया इसके नेक का। अब यहाँ पे मुझे बेवल करना है क्विक, क्योंकि इसको भी तो होल्ड करना पड़ेगा ना, तो कंट्रोल बी टू बेवल, या फिर शेल्फ में से भी कर सकते हैं यूज़। एंड यहाँ पे फ्रैक्शन को मैं रिड्यूस कर रहा हूँ और यहाँ पे एक सेगमेंट ऐड कर देते हैं ऑब्जेक्ट मोड। एंड यहाँ पे है ना एज में आ जाएंगे क्विकली एंड इस एज को सिलेक्ट करके मैं एज रिंग एंड स्प्लिट कर रहा हूँ और इसको मल्टी कर देते हैं। ओके, अब इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके यहाँ से मैं इसकी हिस्ट्री डिलीट कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो चैनल बॉक्स में ऑब्जेक्ट मोड में आके ऑप्शन होता है, सॉरी पॉलीगॉन पॉली मॉडलिंग के शेल्फ में ऑप्शन होता है यहाँ पे हिस्ट्री डिलीट करने के लिए। ओके, सो यहाँ पे हमने अब अगर थ्री प्रेस करते हैं तो यहाँ ये जो टी पॉट है ये अप्रॉक्स हमने क्रिएट कर लिया। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि ये क्या गड़बड़ हुई थी वहाँ पे। वो एक्चुअली एवरेज होता है, उस वजह से थोड़ा सा शेप में कई बार इशू क्रिएट हो जाता है, छोटा या बड़ा, बट हम उसको मैन्युअली करेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, सो अगर यहाँ पे भी आपको लग रहा है तो इनको भी आप पकड़ के थोड़ा सा नीचे की तरफ मूव कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर मैं अब ऑब्जेक्ट मोड में आ जाऊँ तो हमने एक बेसिक सा शेप क्रिएट कर लिया। अब इसके ऊपर जो ढक्कन है उसे भी क्रिएट करना है, तो एक सिलेंड्रिकल शेप क्रिएट करेंगे, उसको स्केल कर लेंगे एंड थोड़ा सा इससे बड़ा चाहिए मुझे वो, है ना, तो इसे स्केल कर लेंगे एंड इसे यहाँ पे प्लेस करेंगे। ओके, अब आ, सिंपल सा काम है, इसके जो कैप्स है उन कैप्स को हम बंद कर सकते हैं या फिर रहने भी दे सकते हैं, इस केस में कोई इशू नहीं है मुझे। एंड इसको मैं क्विकली आइसोलेट कर रहा हूँ, इस फेस को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, टैब की प्रेस कर रहा हूँ कीबोर्ड पे और ड्रैग सिलेक्ट कर रहा हूँ सभी को। ओके, इसको एक्सट्रूड करेंगे, ओके, ऑफसेट में, एंड इसको वापस एक बार एक्सट्रूड करेंगे ऊपर थिकनेस में। ठीक है, ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे एंड इनको हमें बेवल करना है।
ओके, एक सेगमेंट ऑब्जेक्ट मोड एंड अगर मैं थ्री प्रेस प्रेस करता हूँ तो ये इस शेप को होल्ड कर लेगा। अब वन प्रेस करेंगे वापस, इन फेसेस को मुझे सेलेक्ट करना है तो मैं फेस में आ रहा हूँ, टैब की प्रेस कर रहा हूँ ताकि मैं इन सबको ड्रैग सेलेक्ट कर सकूँ। ओके, एंड इसको मैं एक्सट्रूड कर रहा हूँ। ओके, और एक्सट्रूड करने के बाद है ना मैं यहाँ पे आ जाता हूँ साइड व्यू में वापस एक बार एंड इसको वापस एक बार ऊपर की तरफ एक्सट्रूड कर लेता हूँ क्विकली। ओके, तो ये हमारा बेस क्रिएट हो गया है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे। ऑब्जेक्ट मोड में आने के बाद यहाँ पे मैं एक स्पीयर क्रिएट कर रहा हूँ। इस स्पीयर को हम करेंगे ऊपर और इसको कर लेंगे स्केल। अब डिफ़ॉल्ट डिविजन्स ट्वेंटी है दोनों के, तो कोई इशू क्रिएट नहीं होगा। सो, यहाँ पे मैं फिर से थोड़ा सा इसको स्केल कर लेता हूँ, ये काफ़ी बड़ा लग रहा है देखने के लिए। ओके, इसको नीचे करेंगे यहाँ तक, और ये जो फेसेस है ना, इन फेसेस का रिंग टोटल सिलेक्ट करेंगे, डिलीट कर देंगे और इसको डिलीट कर देंगे। अब ऑब्जेक्ट मोड में आके इसको अगर मैं नीचे करता हूँ और यहाँ पे आके इन फेसेस को मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, तो ये स्पेस ओपन हो जाएगा। ओके, अब नहीं करेंगे डिलीट तो भी चलेगा, कोई इशू नहीं है, बट कर देते हैं। इसको थोड़ा सा और नीचे करेंगे, थोड़ा सा स्केल कर लेंगे। ओके, अब इन दोनों को कर लेंगे हम कंबाइन। ओके, और उसके बाद इसको और इसको सिलेक्ट करेंगे, एडिट मेश में आएंगे और ब्रिज कर देंगे। ओके, इसको पकड़ेंगे, इसको भी पकड़ेंगे, इसको भी पकड़ेंगे और बेवल कर देंगे। ओके, थ्री प्रेस करते हैं तो ये बन गया ढक्कन। आइसोलेशन को ऑफ करते हैं तो ये रहा। ओके, सो काफ़ी सिंपली हमने यहाँ तक आ गए। अब इसके बाद इसका हैंडल बनाना है। ओके, सो साइड व्यू में आ जाएंगे वापस एक बार एंड देखो यहाँ से सिंपली सिलेंडर लेना है। ये वाला शेप हमें करना है ना हैंडल का, तो हैंडल के लिए यहाँ से मैं एक्सरे मोड ऑफ कर रहा हूँ, इसे ऊपर की तरफ मूव कर लेंगे एंड इसे रोटेट कर लेंगे बाय प्रेसिंग जे। जे जब हम प्रेस करते हैं तो फिफ्टीन डिग्रीज के इंटरवल में रोटेट होता है। Okay, so press and hold J and इसे हम कुछ इस तरह से रोटेट कर लेंगे। अब यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो हमें ये कैप्स तो नहीं चाहिए, तो मैं कैप्स को निकाल देता हूँ यहाँ से क्विकली, और ये वाले फेसेस को हम डिलीट कर देंगे इधर से एंड इधर से। ठीक है, दोनों फेसेस हो गए डिलीट, और ये जो शेप है ये शेप हमें बनाना है यहाँ पे। तो सिंपल है, अगर यहाँ साइड व्यू में आके हम देखेंगे तो हमें पता है कि ये फ्लैट सरफेस है, ये सीधा गया हुआ है और यहाँ पे ये नीचे की तरफ आया हुआ है। तो मैं इसको फेस पकड़ के इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ एंड इसको स्केल कर देता हूँ। ओके, अप्रॉक्स कुछ ऐसा। ओके, एंड इसे ऊपर की तरफ मूव कर देंगे और थोड़ा स्केल करेंगे इन। अब अगर यहाँ पे देखते हैं तो ये एक सरफेस हमारे पास है, इसे मुझे इधर भी करना होगा। ओके, सो अब इसे रोटेट कर लेता हूँ मैं, J and snap it in ninety degrees. Okay, अब अगर यहाँ पे देखते तो कर्वेचर पता चल रहा है, तो मैं इस कर्वेचर को थोड़ा सा और कम कर लेता हूँ। एंड अब यहाँ पे वर्टाइसेस में आके ना, इन वर्टाइसेस को मैं पुल करना स्टार्ट कर देता हूँ थोड़ा थोड़ा। हम पहले भी इसको आ, थोड़ा यहाँ पे स्केल करके कर सकते थे, लेकिन अब मैन्युअली कर लेंगे। ओके, सो अब यहाँ पे मैंने पहले ही कहा था, अगर आपको याद होगा कि ये जो है ये एक्चुअली सिमेट्रिकल नहीं है, तो आइडेंटिकल नहीं रहेगा, तो हम सिर्फ एक साइड में मॉडल करेंगे और दूसरे साइड में डुप्लीकेट करके पेस्ट कर देंगे। ओके, तो यहाँ पे इस एज को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ एंड इस एज को हम नीचे की तरफ एक्सट्रूड कर लेंगे। Okay, extrude and extrude. Okay, अब अगर यहाँ पे देखते हैं तो ये जो सेंटर का एज है, इस एज से इधर का डिलीट कर देते हैं। एंड अब ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे और इसका जो पिवोट पोजीशन अंडू करेंगे एक स्टेप। यहाँ से मुझे इसको एक एज चाहिए, ओके, एंड अब अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे ये एज है और इस एज को मैं स्नैप कर लेता हूँ ग्रिड पे। ओके, ये एग्जैक्टली सेंटर में आ जाएगा और इसके बाद के जितने भी वर्टाइसेस है उन सबको हम डिलीट, फेसेस है उन सबको सिलेक्ट करके हम डिलीट कर देंगे। ओके, ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे एंड इसका जो पिवोट पोजीशन है ये मैं यहाँ पे प्लेस कर लेता हूँ एग्जैक्टली इसी पॉइंट पे। ओके, सो अब इसको हम डुप्लीकेट कर लेंगे क्विकली एंड इसको मैं फ्रीज ट्रांसफॉर्म कर रहा हूँ पहले एंड इसको स्केल कर लेता हूँ मैं इस जेड एक्सिस में। ओके, माइनस वन, तो ये इस तरफ भी प्लेस हो जाएगा। अब यहाँ पे इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे, क्विक मैश में आ जाएंगे एंड इसको कंबाइन कर लेंगे। वर्टाइसेस, अब ये जो वर्टाइसेस है ना सेंटर के, ये मर्ज नहीं है। ओके, तो हमें ध्यान रखना होगा कि हम इनको मर्ज कर लेते हैं। ओके, तो ये प्रॉपरली सिंगल ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड अब इसको सिलेक्ट करके मैं एक्सट्रूड कर लेता हूँ। ओके, इसमें थोड़ा सा थिकनेस ऐड करेंगे, इनसाइड थिकनेस ले रहा हूँ मैं एंड इसको रिवर्स कर सकते हैं हम इजीली। तो मैश डिस्प्ले में आएंगे और इसको रिवर्स कर लेंगे। ओके, अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो हमारे पास एक सरफेस हमने ये हैंडल क्रिएट कर लिया है। अब यहाँ पे ना ये राउंडेड है, अगर आपको चाहिए तो आप इन कॉर्नर्स को पकड़ के बेवल कर सकते हो। ओके, पहले तो इन कॉर्नर्स को हमें सेपरेटली बेवल करना होगा और फिर हमें इस कंप्लीट शेप को बेवल करना होगा। ओके, तो यहाँ पे कंट्रोल बी अगर मैं प्रेस करता हूँ कीबोर्ड पे या फिर शेल्फ में से इसको बेवल कर दूँ तो कुछ इस तरह से हमें मिल रहा है। मैं इसका फ्रैक्शन थोड़ा सा इंक्रीज कर सकता हूँ और इसमें सेगमेंट्स दे सकता हूँ तो, तो ये राउंड हो जाएगा। अब यहाँ पे ना हम इसको ऐसे ही नहीं छोड़ सकते, हमें एक्चुअली इसे कंप्लीट करना होगा क्योंकि ऑब्वियसली इसे स्मूथ भी करना है और ये यहाँ पे डिविजन्स है ना ये फिनिश करना होगा। इसको प्रॉपरली हमें हैंड ओवर करना होगा टेक्सचरिंग डिपार्टमेंट को, तो ऐसा नहीं रख सकते इसको। तो मल्टी कट टूल लेते हैं क्विकली, शिफ्ट राइट क्लिक करके और इन डिविजन्स को मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके ओके सो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो एक हमने कनेक्ट कर लिया और ये दूसरा एंटर। तो यहाँ पे हमने इनको देखेंगे तो प्रॉपरली, बट यहाँ पे अभी भी एनगॉन है तो ऑब्वियसली चार में करना होगा। तो अब अगर हम देखते हैं तो one two three four, okay, और सेम चीज़ यहाँ पे भी इसको पकड़ेंगे, इसे कनेक्ट कर देंगे यहाँ। अब ये डिपेंड करता है कि आप दूसरे तरफ कर रहे हो या नहीं। आ, हम अगर इसको हाफ डिलीट करके डुप्लीकेट कर दे तो भी हो सकता है, है ना। तो ज़्यादा मेहनत करने के बजाय मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ऑब्जेक्ट मोड में आ जाता हूँ। मेरा पिवोट ऑलरेडी ओके, इसका पिवोट स्विच हुआ है तो मैं डी प्रेस कर रहा हूँ and V for snap to the point, और यहाँ पे इसके पिवोट को रख लेता हूँ। इसको कंट्रोल डी करेंगे एंड इसको जेड एक्सिस में माइनस वन में स्केल कर देंगे। तो ये दोनों फिर कंबाइन करना है, वर्टाइसेस में आना है क्विकली और इन वर्टाइसेस को मर्ज कर लेता है ऑब्जेक्ट मोड। ओके, सो यहाँ पे हमने इसको सेट कर लिया। अब मुझे इन एजेस को पकड़ना है और ऑब्वियसली हमें इन्हें भी बेवल करना होगा ना, तो ओके ओके और यहाँ से इसको बेवल कर देंगे और एक सेगमेंट में इसमें ऐड कर देता हूँ। ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे और अगर अब मैं थ्री प्रेस करता हूँ कीबोर्ड पे तो ये रहा हैंडल। ओके, अब यहाँ पे ये सरफेस भी हमें बनाना है तो उसके लिए एक क्यूब ले लेंगे क्विकली। ओके, इस क्यूब को मूव करते हैं ऊपर की तरफ, स्केल करेंगे। अब यहाँ पे भी राउंडेड सरफेस है, अगर आपको सेम राउंडेड सरफेस क्रिएट करना है तो आप उसके लिए आ, जैसे हमने यहाँ पे किया मैन्युअली बेवल, वैसे सिंगल सिंगल बेवल कर लेंगे तो हो जाएगा। ओके, सो इसे थोड़ा सा इधर की तरफ मूव करते, गैप रखते हैं थोड़ा, एंड इसे मैं थोड़ा इधर रख रहा हूँ। ओके, और नीचे भी मूव करना है इसे थोड़ा, देखो यहाँ तक। ओके, और बहुत ज़्यादा क्लोज नहीं कर रहा हूँ मैं उसके, और क्योंकि ये गैप दिखनी चाहिए यहाँ पे, है ना। तो दूसरी चीज़, अब यहाँ पे हमने इसको मॉडल कर लिया, तो मैं एक और क्यूब क्रिएट कर रहा हूँ और उस क्यूब को मैं पर्सपेक्टिव में आके इसको स्केल करना है। इसको नीचे मूव करेंगे, स्केल कर लेते हैं क्विक।
उसे रोटेट करना है। ओके, एंड कितना रोटेट करना है वो हमें साइड व्यू से पता चलेगा। तो इसको रोटेट करता हूँ मैं क्विक एंड इसे नीचे की तरफ मूव करता हूँ, थोड़ा ऊपर। अब यहाँ पे देखो, आ, यहाँ पे अगर मैं एजेस ऐड कर दूँ quick to edge ring utilities and इसे मैं यहाँ पे मल्टी कर देता हूँ, तो यहाँ पे हमारे पास ये दो एजेस हो जाएगी। ओके, और दो एजेस मैं और मैन्युअली ऐड कर रहा हूँ। Okay, object mode, insert edge loop tool, और यहाँ पे और यहाँ पे। तो ये जो फेसेस है इसको अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ एंड इसका जो फेस है ये वाला, इसको सिलेक्ट करके इसे भी डिलीट कर देंगे। ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे, दोनों को सिलेक्ट करके पहले हम कंबाइन कर लेंगे क्विकली। ओके, और जैसे ही कंबाइन हो जाएंगे इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, और इन्हें हम सिंपली ब्रिज कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसको ब्रिज कर देता हूँ। ठीक है, तो ये हो गया कनेक्ट। अब यहाँ अगर ऐसे लग रहा होगा कि ये जो एज है इस एज को मैंने थोड़ा सा मूव करना है तो मैं इसको मूव कर सकता हूँ मैन्युअली, तो ये स्ट्रेट हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे ये जो एंगल आ रहा है ये एंगल से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा लग रहा है देखने में, सो कोई इशू नहीं है वहाँ पे। अब हम क्विकली यहाँ पे एजेस सिलेक्ट कर लेंगे। ओके, एंड इन एजेस को हमें बेवल करना है। ओके, सो मेक श्योर कि आपने सारी एजेस प्रॉपरली सिलेक्ट किए। इन चारों को भी हमें सिलेक्ट करना होगा और इन्हें बेवल कर देंगे क्विक, और इसमें एक सेगमेंट ऐड कर देंगे ऑब्जेक्ट मोड। तो यहाँ पे अब ये जो है ये हमने सेट कर लिया, लेकिन यहाँ पे हमने देखो कॉर्नर्स छोड़ दिए, तो मुझे वापस एक बार एज में आना है। वैसे वहाँ पे राउंडल अगर दिखेगा तो कोई इशू नहीं है, लेकिन अब हम यहाँ पे हार्ड कर ही रहे तो सभी को हार्ड सरफेस में रखता है। ओके, सो वापस एक बार मैं इसको बेवल कर रहा हूँ एंड बेवल करने के बाद इसमें एक सेगमेंट ले लेते हैं। ओके, और अगर ऑब्जेक्ट मोड में आते हैं तो यहाँ पे ये रहा, हमने इसे प्रॉपरली प्लेस कर लिया। अब सिंपल सी चीज़ है, मुझे यहाँ पे कुछ बोल्ट्स लगाने हैं, तो उसके लिए आ, एक सिलेंड्रिकल शेप में क्रिएट कर लेता हूँ। उस सिलेंड्रिकल शेप को मैं यहाँ पे खींच रहा हूँ एंड इसे अगर चाहिए तो हम कैप्स दे सकते हैं। तो मैं सबसे पहले तो इसके डिविजन्स को कम कर देता हूँ। ठीक है, इसके एट डिविजन्स में ले रहा हूँ, सिक्स भी ले सकते हैं। ओके, और इसमें है ना मैं कैप्स जो राउंड कैप्स है वो ऑफ है, अगर मैं इसको ऑन कर दूँ तो यहाँ पे ये राउंडल्स हमें मिल जाएंगे और जो बोल्ट का शेप है उसे हम थोड़ा सा क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ अगर मैं वर्टेक्स में आ जाता हूँ, ओके वर्टाइसेस में आ जाता हूँ, और अगर इसे पकड़ के मैं थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव कर लूँ एंड इन्हें ये जो ऊपर के हैं इन्हें थोड़ा सा हम स्केल भी कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे ये फ्लैट हो जाएगा थोड़ा जैसे ही हम स्केल कर देंगे। और यहाँ पे इसको हम काट लेंगे बीच से, अंडू, कुछ तो गड़बड़ हुई है, तो फिर से एक बार देख रहा हूँ मैं। ओके, और ये जो फेसेस है नीचे के, इन फेसेस को पकड़ के मैं कर देता हूँ डिलीट। ओके, ऑब्जेक्ट मोड में आ जाएंगे एंड इसको undo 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 undo, okay, in faces को हम डिलीट कर देंगे सीधा सीधा। एंड इसके ये जो वर्टाइसेस है इनको कर देंगे ऊपर की तरफ मूव। ओके, अब इसको करना है स्केल, तो सेंटर पिवोट करते हैं एंड स्केल करते हैं। साइज भी देखना पड़ेगा ना। ओके, एक इधर इधर। अब इसी को डुप्लीकेट करेंगे और इसका जो रोटेशन है उसे ऑफ कर देंगे और इसे ऊपर मूव करेंगे। ठीक है, इसे रोटेट करते हैं नाइन्टी डिग्रीज में एंड इसको मूव करना है यहाँ पे। ओके, इसे इनसाइड पुश कर देंगे थोड़ा, वर्टाइसेस में आ जाएंगे साइड व्यू में आके, एंड इन वर्टाइसेस को अगर मैं पुल आउट कर लेता हूँ थोड़ा तो ऑब्वियसली मुझे ये आर पर जाते हुए दिखेंगे। एंड ऑब्जेक्ट मोड में आ जाऊंगा मैं, इसको फिर से एक बार डुप्लीकेट कर रहा हूँ, कंट्रोल डी, इसका रोटेशन बंद कर देंगे हम और इसे ऊपर की तरफ मूव कर लेंगे। ओके, एंड यहाँ पे इसको नाइन्टी डिग्रीज में रोटेट करके, negative ninety actually, J press करके रोटेट कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे रखेंगे और इसे थोड़ा सा इस साइज से बड़ा कर देंगे। ओके, ताकि वो उसमें फिक्स हो रहा है ऐसा हमें फील आएगा। एंड यहाँ पे इसको प्रॉपरली प्लेस कर देंगे।
ओके, सो यहाँ अगर हम देखते हैं तो हमने एक बेसिक सा सेटअप क्रिएट कर लिया है। अब इन सबको सिलेक्ट करो। वैसे तो मैं कंबाइन नहीं करता हूँ चीज़ों को, लेकिन इस केस में हम आइदर कंबाइन कर सकते हैं या ग्रुप कर सकते हैं, तो मैं ग्रुप कर लेता हूँ इसको एंड ग्रुप करके पिवोट को मैं सेंटर कर ले रहा हूँ, सॉरी हिस्ट्री डिलीट कर रहा हूँ एंड इसको डुप्लीकेट कर लेते हैं क्विक एंड इसे निगेटिव वन में स्केल कर लेंगे जेड एक्सिस में। ओके, सो ये यहाँ पे प्लेस हो गया, देखो, ठीक है। सो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये बेसिक सा हमारा tea kettle हमने मॉडल कर लिया। ओके, होप आपको वीडियो समझ में आएगा। जो बेसिक्स हमने डिस्कस किए, जो हमने टाइम मैनेजमेंट के बारे में डिस्कस किया, वो सारी चीज़ें आपके समझ में आएंगी और किस तरह क्यों हम शॉर्टकट्स यूज़ करते हैं ये भी आपको पता चल गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे like कीजिए एंड subscribe कीजिए हमारे चैनल animation aggregate को। okay, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी मॉडलिंग।